आज हम बात करने वाले एक अजीब प्राणी के बारे में अब ये प्राणी कौन है? इस प्राणी के गाने सुन के दिन चैक पूजा ने भी बोली I quit और इस प्राणी का नाम है अब आजकल के गानों में लिरिक से जादा फालतुगिरी होती है और उसके जीते जाते एक्जामपल है अपने टोनी भाई इनके गाने सुनने के पहले मुझे ऐसा लगता था कि यार गाने बनाने में तो बहुत महनत लगती होगी और महनत लगती भी है पर टोनी भाई को नहीं स्टार्टिंग ही इतनी बखवास हुई है तो वीडियो कैसी जाने वाली है इसका अंदाजा तुमें शाकला का बुम-बुम को देखकर लगाई सकते हो नो बपाई टोनी भाई लिरिक्स नहीं लिखते है टोनी भाई राइमिंग वर्ड्स बनाने बैठते है और बस उनी राइमिंग वर्ड्स को पूरे गाने में कंटीनियो में बोले जाते है और रुकते ही नहीं है भाई अब ये जो मीठा इतना उचल रहा है ना इसको जब तुम मेक अप और बिना मेक अप के देखते हो तो पुरा इतना फर्क नजर आता है तोनी भाई का रैप सुनके मुझे ऐसा लग रहा था कि इन्होंने दिन चैक पुजा की स्क्रिप्ट चुराई है ये सही है पहले हमारे रोस्टिंग माटेरियल को तुम अपने गानों में ले लो और उसके बाद फिर ये बोलो असल में टोनी भाई क्या कहना चाहते हैं मैं तुमें बताता हूँ ये टिक्टॉकरों को अपनी गानों में लेंके ठक चुक है इसलिए अभी है यूटूब के तरफ भी बढ़ रहे हैं अब बढ़ते हैं अगले गाने की ओर इस गाने को तुम ये कहलो या फिर ये कहलो दोनों इसी गाने के नाम है अरे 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 बस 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 भाई मतलब जो इपर ही चालू होते हैं ना अब तुम पता है ये गाने इतने व्यूज कैसे कमाते थे सिर्फ टिक टॉक के जरिए महाँ चूतियासा गाना भी ट्रेंड बन जाता था जैसे कि ये जादनी रात में गोरी के साथ में आसमान में देखूंगा नागीन तूनी भाई मैंने आपको अभी तक बहुत इज़त दे दिया पर अब नी साले इतने अजीब से राइमिंग करके इतने विश्चाप लेता है साले चूति ओटाटियूं का कीड़ा है तू मैं तुम बता रहा हूँ ये कति किस्मत का खा रहा है तो चलो त्यार आज के लिए बस इतना ही मैं तुम लोग से मिलूँगा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए सीया